है एक है अज़्ड कि अपने के सिर्ग वा difकर दंफ Har' क्लोड अब नहीं और तॉड़ी हमाने वा ला तो एक एसा वर्ड है कि इसको सबी लोग कबले करने को सोचते हैं इस वर्ड को खुद्ध नियो ौडी क्रियाट किया था क्या आप लोगों को बता हूँ नियो ौड कोन है नियो मैंक्रफ्ट का गॉड है हिम्लांच के अंदर इतने अजीब अजीब्स क्रियेचर और अजीब अ एक बार हिम्लांज का राजा बन गयाना उसको बहुती ज़्यादा फाइदा होता है इसलिए हिम्लांज का राजा बनने के लिए दो टीम जगड़ा कर रहे होता है वो दो टीम का नाम है कार्क एंटेटी वर्सस हरी चिटनी और लाल चिटनी मुझे नहीं पता उन दों को नम क्या है मैं बस इस्टोरी के लिए लगा था एंड इस सभी को उपर से नियोगाड देख रहा होता है नियोगाड को पता था इन दोने एंटेडी को हिम्लांस का राजा बनने का आउकात नहीं है इसलिए नियोगाड एक एसा राजा को ढून रहा था उसको पीवीपी करना पारकोरिंग करना और सबसे इंपोंटेंट एक अच्छा राजा भनके राज्य का आडिल करना आना चाहिए एंड फाइनली नियोगोड को एक ऐसा बंदा मिल गया था उसको ये सब स्किल था एंड उसको अपने वर्ड मतलब हिमलेंज के अंदर बुला लिया और उसका नाम था स्पार्टिपाई ये स्माटिपाई ये बंदा पहले एक अलगी दुनिया में माइन्करफ्ट खेलता था ये अगवोड उसको अपने वर्ड में बुलाने के लिए उसका पुराने वर्ड मतलब हिमलेंज सीजन वन को डिलिट करवा के स्मार्टीपाई को सीजन 2 वाला सीट दे दिया आप से कुछ दिन पहले मेरा लैप्टॉप है ना उसकी हार्ट्राइफ करप्ट हो गई मतलब उसके अंदर कुछ ऐसे खराबी आवी जिसके वैसे क्या हुआ कि मेरा सब कुछ गया हार्ट्राइफ के अंदर से मेरे विंडोस ग दूण रहा था और डार्क एंटेटी स्मार्टीपाई को दूणने के लिए होगलाला और हुलाला को हिम्लांस का वर्ड के अंदर चोड़ लेता है और हरी चटने लाल चटने एक विजर्ड को बेस लेता है पार्टीपाई को इन लोगों का सामना करना बहुत ही मुश्किल ह होने वाला था इसलिए नियोगोड ने प्लानाजी ड्रीम बॉय और एक्जियो बाई को हिम्नेंट्स के अंदर पाटी बाई का साथ देने के लिए बुला लिया अभी के लिए चारों बंदे आपस में ही लट रहे होंगे बट एंड गेम में इन चारों बंदे मिलकर ही इन सार को पहलने वाले हैं